हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says some some of the amino acid are represented by more than one codon. तो हमसे यहाँ पर बोला गया है कुछ अमीनो एसिड ऐसे होते हैं जो एक से, एक से ज़्यादा कोडॉन से कोड किए जाते हैं। The genetic code is said to be. तो अब ऐसे में हम उस जेनेटिक कोड को क्या कहेंगे? उस जेनेटिक कोड को बच्चों हम कहेंगे डीजेनरेट। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि सपोज मैं यहाँ बात कर रही हूँ वैलिन की, वैलिन की बात कर रही हूँ तो वैलिन जो है आप जी यू यू से भी कोड कर सकते हैं, जी यू सी से भी कोड कर सकते हैं, जी यू ए से भी कोड कर सकते हैं और जी यू बी से भी वैलिन ही मिलेगा आपको। तो यहाँ पर क्या हो गया, मोर देन वन कोडॉन हो गया। ये मोर देन वन कोडॉन से एक अमीनो एसिड जो है आप कोड कर रहे हैं, यानी कि इससे भी वैलिन, इससे भी वैलिन, इससे भी वैलिन, इससे भी वैलिन। अब यहाँ पर ये किस फिनोमिना को रिप्रेजेंट कर रहा है? ये ऐसे जेनेटिक कोड्स को हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे डीजनरेट। अगर हम बात करें अपने ऑप्शन की बच्चों, तो ऑप्शन में हमें दिया हुआ है डी एमिनेटेड। डी एमिनेटेड का मतलब है अमीन ग्रुप का हटना, तो डी एमिनेशन यहाँ पे नहीं हो रहा तो ये गलत हो जाएगा। कॉमा लेस दिया हुआ है बच्चों, जेने-, वो जेनेटिक कोड्स जो होते हैं वो कॉमा लेस ही होते हैं, वहाँ पर आप कहीं भी कॉमा का यूज़ नहीं करते। Suppose this is a sequence, तो यहाँ पर कहीं भी कॉमा का इस्तेमाल नहीं होगा, तो ये जो है वो गलत हो जाएगा। बट ये फिनोमिना ऊपर दिया हुआ नहीं है, जो क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है वो कॉमा लेस के बारे में नहीं पूछा गया, वो हमसे ये पूछा गया है कि अगर कुछ अमीनो एसिड जो हैं वो मोर देन वन कोडॉन से कोड हो रहे हैं या रिप्रेजेंट किए जा रहे हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे? तो कॉमा लेस तो नहीं बोलेंगे, ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर सी में दिया हुआ है डीजनरेटेड, तो ये हमारा सही आंसर है। ओवरलैपिंग की बात करी गई बच्चों, ओवरलैपिंग यहाँ पर दिया हुआ है। ओवरलैपिंग का मतलब क्या होता है कि सपोज दिस इज ये जो है, ये जो कोड है वो किसके लिए कोड कर रहा है? वो वैलिन के लिए कोड कर रहा है। यहाँ पर ये वैलिन था। अब ये ऐसा नहीं होगा कि हम इसको ले लेंगे और इन तीनों को कंसीडर करेंगे, इन तीनों को कंसीडर करेंगे तो ये ओवरलैपिंग हो जाएगी, ऐसा नहीं होता। हम थ्री थ्री का सेट बनेगा, ये तीन तीन का सेट बनेगा इस तरीके से, ताकि यहाँ पर ओवरलैपिंग ना हो। और ये भी वैलिन को कोड कर देगा, ये भी वैलिन को कोड कर देगा और ये भी वैलिन को कोड कर देगा। सपोज अगर ये आपस में ओवरलैपिंग करने लगे तो पूरा का पूरा सीक्वेंस ख़राब हो जाएगा और जो अमीनो एसिड कोड होंगे वो भी ठीक तरीके से कोड नहीं होंगे या कुछ और ही रिप्रेजेंट करेंगे। तो ओवरलैपिंग नहीं होती है, जो जेनेटिक कोड्स हैं उनमें ओवरलैपिंग नहीं होती। यहाँ पर ओवरलैपिंग दिया हुआ है तो ये भी गलत हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या होता है आपका? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया हो बच्चों। Thank you, all the best.